हेलो दोस्तों, मैं अभिराज त्रिवेदी आप सभी का स्वागत करता हूं विकास STUDY circle के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, पिछली संस्कृत की क्लास में हम लोगों ने एक महत्वपूर्ण टॉपिक संस्कृत वर्णमाला या महेश्वर सूत्रों के बारे में चर्चा की थी। उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास में हम लोग व्यंजनों की विवेचना या व्यंजनों का वर्गीकरण इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो दोस्तों, क्लास शुरू करने से पहले पिछली क्लास को हम लोग रिवाइज करते हैं कि पिछली क्लास में मैंने आप लोगों को क्या बताया। मैंने आप लोगों को बताया कि महेश्वर सूत्र होते हैं चौदह और इनकी उत्पत्ति कहाँ से हुई। इनकी उत्पत्ति शंकर जी द्वारा किए गए तांडव नृत्य से मानी जाती है। और महेश्वर सूत्रों के रचयिता कौन है? महेश्वर सूत्रों के रचयिता हैं पाणिनि। पाणिनि। और मैंने आप लोगों को बताया कि महेश्वर सूत्रों के अंतर्गत महेश्वर सूत्रों के अंतर्गत प्रारंभिक जो चार सूत्र हैं, प्रारंभिक जो चार सूत्र हैं उसमें स्वरों का उसमें स्वरों का वर्गीकरण किया गया है और पाँच से लेकर चौदह तक व्यंजनों का वर्गीकरण किया गया है। ये चीज़ मैंने आप लोगों को बताई थी। और मैंने आप लोगों को बताया था कि स्वर महेश्वर सूत्र होते हैं आपके चौदह और प्रत्याहारों की संख्या होती है बयालीस। ये भी आप लोग याद रखना। आगे मैंने आप लोगों को बताया था स्वर के अंतर्गत स्वर दो प्रकार के होता है। जो स्वर होता है आपका वो दो प्रकार का होता है। कौन कौन सा? पहला होता है मूल स्वर, पहला होता है मूल स्वर, दूसरा होता है संयुक्त स्वर। संयुक्त स्वर ये पिछली क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था। आगे मैंने आप लोगों को बताया था व्यंजन, व्यंजन के होते हैं तीन भाग, व्यंजन के होते हैं तीन भाग। पहला होता है अंतस्थ, अंतस्थ, दूसरा बताया था स्पर्श और तीसरा बताया था ऊष्म, ऊष्म। आगे इसके आगे मैंने आप लोगों को बताया था दोस्तों कि जो हलंत वर्ण है, हलंत वर्ण को इत संज्ञा होती है। हलंत वर्ण जो महेश्वर सूत्रों में अंतिम वर्ण हलंत वर्ण कहा जाता है और इसकी इत संज्ञा होती है। इस प्रकार इत वर्णों की संख्या कितनी मैंने आप लोगों को बताई थी, इत वर्णों की संख्या बताई थी चौदह, इत वर्णों की संख्या चौदह बताई थी। और बताया था कि हैवरट में हा दो बार प्रयुक्त हुआ है उसमें, सॉरी दोस्तों, मैंने आप लोगों को बताया था महेश्वर सूत्रों के अंतर्गत हा दो बार प्रयुक्त हुआ है, कहाँ कहाँ पे, एक हैवरट और दूसरा हल। तो हैवरट वाले हा की गणना नहीं की जाती है, आप लोग याद रखना, हैवरट वाले हा की गणना नहीं की जाती और हल वाले हा की गणना की जाती है। ये मैंने आप लोगों को पिछली क्लास में बताया था। और मैंने फिर कल की क्लास में पढ़ा था प्रमुख प्रत्याहारों की विवेचना। प्रमुख प्रत्याहारों की विवेचना के अंतर्गत मैंने बताया था कि अक प्रत्याहार के अंतर्गत, अक प्रत्याहार के अंतर्गत आपके सभी मूल स्वर आते हैं और वो मूल स्वर होते कौन कौन से हैं, आ, ई, उ, री और ली, ये पाँच वर्ण आते हैं, इन्हीं को बोला जाता है मूल स्वर। मूल स्वर ये पढ़ा था कल की क्लास में। और एच प्रत्याहार के अंतर्गत मैंने आपको बताया था, एच प्रत्याहार के अंतर्गत संयुक्त स्वर आते हैं, इनकी संख्या होती है चार। और ये होते कौन कौन से हैं? ए, ओ और ए, औ, ये चार होते हैं संयुक्त स्वर, ये चार होते हैं संयुक्त स्वर। ये चीज मैंने आप लोगों को बताई थी। और मैंने कल की क्लास में आप लोगों को बताया था कि जो आपके स्वर हैं, स्वर का सूत्र क्या होता है? स्वर का सूत्र होता है ह्रस्व स्वरः। स्वर का सूत्र क्या होता है? स्वर का, सॉरी दोस्तों, स्वर का सूत्र होता है अचः स्वराः। अचः स्वराः, ये स्वर का सूत्र होता है अचः स्वराः, ये एच का सूत्र होता है। आगे मैंने पढ़ा था कल की क्लास में हम लोगों ने कि उच्चारण के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं। ये चीज़ आप लोगों की परीक्षाओं की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उच्चारण के आधार पर स्वर तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है उदात्त, उदात्त, दूसरा होता है अनुदात्त, अनुदात्त, और तीसरा होता है स्वरित, स्वरित। ये तीन प्रकार के होते हैं। और मात्रा के आधार पर स्वर होते हैं तीन प्रकार के। कौन-कौन से? मात्रा के आधार पर स्वरों की संख्या होती है तीन। पहला आता है ह्रस्व, ह्रस्व, और दूसरा आता है दीर्घ, और तीसरा होता है प्लुत। ये मात्रा के आधार पर स्वरों की संख्या होती है। अब आज हम लोग पढ़ेंगे व्यंजनों का वर्गीकरण। व्यंजनों का वर्गीकरण। व्यंजन कौन-कौन से होते हैं? पिछली क्लास में हम लोगों ने ही पढ़ा है। व्यंजन होते हैं तीन प्रकार के। पहला होता है अंतस्थ, दूसरा होता है स्पर्श, तीसरा होता है ऊष्म। एक एक करके देखेंगे। अंतस्थ वर्ण के अंतर्गत या, वा, रा, ला ये चार वर्ण आते हैं। और ये किस प्रत्याहार के अंतर्गत प्रयुक्त होते हैं? ये यण प्रत्याहार के अंतर्गत प्रयोग में आते हैं। आगे ये माहेश्वर सूत्र कौन-कौन से माहेश्वर सूत्र हैं? ये पांचवें और छठे माहेश्वर सूत्र के अंतर्गत आते हैं। और इसका सूत्र क्या होता है? यणः अंतस्था, ये इसका सूत्र होता है। ये पांच बात, चार पांच बातें अंतस्थ वर्ण के बारे में फैक्ट हैं, आप लोग इसको नोट कर लेना। एक बार फिर देखते हैं कि जो अंतस्थ वर्ण होता है इनकी संख्या कितनी होती है? चार। ये कौन-कौन से अंतस्थ वर्ण होते हैं? या, वा, रा, ला। और किस प्रत्याहार के अंतर्गत आते हैं? ये यण प्रत्याहार के अंतर्गत आते हैं। और माहेश्वर सूत्रों में ये पांच से छह नंबर के माहेश्वर सूत्र में मेंशन है। और ये इसका सूत्र क्या होता है? इसका सूत्र होता है यणः अंतस्था। आगे देखेंगे अब स्पर्श वर्ण। स्पर्श वर्ण का से माँ तक होते हैं और इनकी संख्या कितनी है? 25, 25 संख्या होती है। और इसका सूत्र क्या होता है?
कादयो मा वसाना, कादयो मा वसाना इसका सूत्र होता है। आगे है, इसका एक अन्य नाम भी है वर्गीय व्यंजन। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, ये पूछा जा चुका है एक बार कि वर्गीय व्यंजन किसे कहते हैं, तो स्पर्श वर्ण को ही वर्गीय व्यंजन कहा जाता है, ये चीज आप लोग याद रखना। आगे है वर्णों, वर्गों की संख्या इसमें होती है पांच और प्रत्येक वर्ग में, वर्ग में कितने अक्षर होते हैं या कितने शब्द होते हैं, कितने होते हैं, पांच। तो दोस्तों स्पर्श वर्ण के अंतर्गत आप लोग याद रखना कि इसमें 25 वर्ण होते हैं और इसको अन्य वर्गीय व्यंजन नाम से भी जानते हैं। और स्पर्श वर्णों में वर्गों की संख्या होती है पांच और इसके प्रत्येक वर्ग में पांच शब्द होते हैं या पांच, पांच शब्द का से मां तक एक वर्ग में, जैसे का, खा, गा, घा, अंगा, ये पांच आए, ऐसे सभी वर्गों में पांच पांच अक्षर होते हैं। आगे देखेंगे ऊष्म वर्ण, अगला है ऊष्म वर्ण। ऊष्म वर्ण कौन कौन से होते हैं? शा, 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 हा, ये तीनों सा और हा, ये ऊष्म वर्ण, ये इनकी भी संख्या होती है चार। और ये किस प्रत्याहार के अंतर्गत आते हैं? ये किस प्रत्याहार के अंतर्गत आते हैं? सल प्रत्याहार के अंतर्गत आते हैं। इसका सूत्र क्या होता है? सलह उष्माणा। इसका सूत्र क्या होता है? सलाह उष्माणा, याद रखना। और ये किस महेश्वर सूत्र के अंतर्गत आते हैं? ये तेरह और चौदह महेश्वर सूत्र के, तेरह नंबर और चौदह नंबर के महेश्वर सूत्र के अंतर्गत आते हैं। आगे देखेंगे तो दोस्तों इसका सूत्र होता है सलाह उस्माड़ा। सलाह उस्माड़ा ये किस महेश्वर सूत्र के अंतर्गत आते हैं? ये तेरह और चौदह नंबर के महेश्वर सूत्र के अंतर्गत आते हैं। आगे देखेंगे संयुक्त व्यंजनों का वर्णन। संयुक्त व्यंजनों का वर्णन, संयुक्त व्यंजन कौन कौन से होते हैं? संस्कृत व्याकरण में संयुक्त व्यंजनों की संख्या तीन है। याद रखना दोस्तों, हिंदी में संयुक्त वर्ण कितने होते हैं? चार, लेकिन संस्कृत में तीन होते हैं। कौन कौन से? छ, त्र, ज्ञा। छ, त्रक और ज्ञा। तो छा किससे मिलकर बना होता है? ये चीज परीक्षा में बहुत पूछी जाती है। छा मिलकर बना होता है का धन सा से, का धन सा से। याद रखना आप लोग कि का के नीचे ये हलंत है, का के नीचे हलंत है, ना कि सा के नीचे, सा ऐसे है। आगे है त्रा। त्रा किससे मिलकर बना होता है? ता और रा, यहाँ पे ता के नीचे हलंत है। ज्ञा मिल, किससे मिलकर बना होता है? जा और इया से मिलकर ज्ञा बनता है। तो संयुक्त व्यंजनों की अगर संख्या पूछे संस्कृत के अंतर्गत संयुक्त व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? तीन। कौन कौन से होते हैं? छ, त्र, ज्ञा। तो छा किससे मिलकर बनता है? का और सा से। त्रा किससे मिलकर बनता है? ता और रा से। यही यहां से ही क्वेश्चन पूछते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप इसको टिक कर लीजिए। आगे और ज्ञा किसके, किस शब्दों से मिलकर बना होता है? जा और इया से। आगे देखेंगे व्यंजनों के अंतर्गत और वर्ण आते हैं अयोगवाह वर्ण। अयोगवाह वर्णों का वर्णन देखेंगे। अयोगवाह वर्ण कौन कौन से होते हैं, एक बार डिफिनीशन देखेंगे। अयोगवाह कहते किसे हैं? अयोगवाह का अर्थ है योग ना होना, अर्थात ऐसे व्यंजन जिनका वर्णमाला में स्पष्ट उल्लेख नहीं किया गया है अयोगवाह वर्ण कहलाते हैं। तो दोस्तों अयोगवाह वर्ण क्या बताया मैंने आपको? अयोगवाह का अर्थ होता है जिसका योग ना होना, अर्थात ऐसे व्यंजन जिनका वर्णमाला में स्पष्ट उल्लेख नहीं किया गया है अयोगवाह वर्ण कहलाते हैं। आगे देखेंगे अयोगवाह वर्णों के बारे में कुछ फैक्ट। अयोगवाह वर्ण का निर्माण भी नहीं होता है। जो अयोगवाह वर्ण होते हैं इनका निर्माण भी नहीं होता है। ये वर्ण स्वरों के बाद प्रयुक्त होते हैं। जो अयोगवाह वर्ण होते हैं ये स्वर के बाद प्रयुक्त किए जाते हैं। आगे देखेंगे अयोगवाह वर्ण व्यंजनों के अंतर्गत आते हैं। याद रखना, अयोगवाह जो वर्ण होते हैं ये व्यंजनों के अंतर्गत आते हैं। और अयोगवाह वर्णों की संख्या कितनी होती है? चार। अयोगवाह वर्णों की संख्या कितनी होती है? चार। कौन कौन से वो चार अयोगवाह हैं देखेंगे। अनुस्वार, पहला है अनुस्वार, दूसरा है विसर्ग, तीसरा है उपध्मानीय, चौथा है जिह्वामूलीन। ये चार अयोगवाह वर्ण होते हैं संस्कृत में। कौन कौन से? पहला है अनुस्वार, दूसरा है विसर्ग, तीसरा है उपध्मानीय, चौथा है जिह्वामूलीन। तो अनुस्वार का चिन्ह क्या होता है? अनुस्वार को अंग की बिंदी से प्रदर्शित किया जाता है, जैसे ये चीज आप देख रहे हैं, अंग, अंग। अनुस्वार का चिन्ह होता है ये ऐसे। अगला आता है विसर्ग। अगला आता है विसर्ग। विसर्ग आप लोग जानते हैं, विसर्ग ये ऐसे प्रदर्शित किया जाता है। विसर्ग का एक एग्जाम्पल क्या है, जैसे आह। आगे देखेंगे उपध्मानीय। उपध्मानीय किसे कहते हैं? उपध्मानीय का साइन ये होता है इस प्रकार से, एक ऐसे ऊपर एक ऐसे नीचे, और इसको बोला क्या जाता है? इसका नाम होता है अर्धविसर्ग। इसका नाम होता है अर्धविसर्ग, अर्धविसर्ग, इसका नाम होता है अर्धविसर्ग। उपध्मानीय के अंतर्गत, उपध्मानीय के अंतर्गत कौन कौन से वर्ण आते हैं? ये अर्धविसर्ग, पा, फिर अर्धविसर्ग और फा, ये उपध्मानीय वर्ण होते हैं। आगे देखेंगे जिह्वामूलीन। जिह्वामूलीन के अंतर्गत इसमें ये अर्धविसर्ग का और अर्धविसर्ग खा, ये जिह्वामूलीन के अंतर्गत आते हैं। आगे देखेंगे दोस्तों, तो मैंने क्या बताया कि अयोगवाह वर्ण कितने होते हैं? चार। पहला होता है अनुस्वार, अनुस्वार, दूसरा होता है विसर्ग, चौथा होता है उपध्मानी, और तीसरा होता है उपध्मानी, चौथा होता है जिह्वामूलीन। तो ये हो गए कुछ हमारे अयोगवाह वर्ण। व्यंजनों के बारे में आप लोगों ने आज पढ़ा। कल की क्लास में हम लोग प्रयत्नों के बारे में चर्चा करेंगे कि प्रयत्न कितने प्रकार के होते हैं, प्रयत्नों के बारे में डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे। दोस्तों वीडियो को एक से दो बार जरूर देखिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को शेयर भी करें। मिलते हैं दोस्तों अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।